Hey guys, I hope you all are doing well. I am Iram Jahan and welcome back to our channel Jahan Education Zone. So today we are going to solve exercise 7.2. इस एक्सरसाइज को सॉल्व करने से पहले कुछ बेसिक टर्म्स हैं, उन्हें देखते हैं, फिर इसके बाद इसे सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। अब यहाँ पर बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम या फिर इसका एक और नाम है थेल्स थ्योरम, ये हमें पता होना चाहिए कि इसमें क्या होता है। यहाँ पर हमेशा एक ट्रायंगल होगा। लेट सपोज यहाँ पर एक ट्रायंगल है एबीसी और इस ट्रायंगल में बीसी के पैरेलल एक लाइन है जिसका नाम है डीई। मतलब यहाँ पर डीई बीसी के पैरेलल है, तो ये पैरेलल का साइन है। ओके, तो जहां कहीं पर भी ऐसी कंडीशन बताई जाए कि एक ट्रायंगल है और उसमें किसी एक साइड के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ की गई है जो दो अदर साइड को अलग-अलग पॉइंट्स पर कट कर रही है, तब वहां पर हमेशा उसकी साइड्स का रेशियो बराबर होगा। जैसे यहाँ पर ए बी साइड दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई, कौन से दो पार्ट्स में, ए डी और डी बी, तो ये हो जाएगा A D upon D B और ये हमेशा किसके बराबर होगा, दूसरी वाली साइड के रेशियो के बराबर। ओके, तो यहाँ पर दूसरी साइड क्या है, ए सी, जिसमें ये ई से इंटरसेक्ट हो रहा है, तो दो पार्ट्स में ये भी डिवाइड हो रहा है। तो पहले पार्ट का क्या नाम है, ए ई, और दूसरे पार्ट का नाम है ई सी। अब यहाँ पर ये A D upon D B is equal to A E upon E C कैसे आया, ये प्रूफ करने के लिए भी कभी-कभी क्वेश्चन में आता है। ओके, और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस वीडियो में मैंने इसे एक्सप्लेन किया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर सिंपल है, अगर कहीं पर हमें इस तरीके की इंफॉर्मेशन दी गई है पैरेलल लाइंस की किसी भी ट्रायंगल में, तो उसमें हमें अदर टू साइड्स को सेम रेशियो में डिवाइड करना होगा। अब इसी तरीके से सेकेंड टर्म है कन्वर्स ऑफ बीपीटी। बीपीटी मतलब बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, ये उसका शॉर्ट फॉर्म है, या फिर इसे थेल्स थ्योरम भी बोल सकते हैं, थेल्स थ्योरम का कन्वर्स। ठीक है, तो यहाँ पर भी हमें इंफॉर्मेशन दी जाएगी, तो ये जस्ट इसका ऑपोजिट होगा, इसका रेसिप्रोकल होगा। मतलब यहाँ पर हमें क्या बताया जाएगा कि A D upon D B is equal to A E upon E C है अगर, तब डी ई अपने आप पैरेलल हो जाएगा, किसके पैरेलल, बी सी के। सिंपल है, कभी हमें यहाँ पर पैरेलल की कंडीशन बताई होगी तो इसे हमें रेशियो में कन्वर्ट करना होगा, और अगर रेशियो दिया गया है तो उसे हमें पैरेलल में कन्वर्ट करना होगा। यहाँ पर सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको ये दो कंडीशंस पता होनी चाहिए। Okay sir, question number first is in figure first and second. यहाँ पर दो फिगर दिए गए हैं और DE is parallel to BC बताया गया है कि डीई बीसी के पैरेलल है इन दोनों ही फिगर में। फाइंड ईसी इन फर्स्ट, तो हमें फर्स्ट फिगर में ईसी पता करना है एंड एडी इन सेकेंड, और सेकेंड फिगर में हमें एडी पता करना है।
सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट सॉल्व करेंगे, फर्स्ट फिगर। यहाँ पर हमें क्या दी गई है condition, DE is parallel to BC, यह हमें बताया गया है, तो इसे हमें नोट करना होगा। और फर्स्ट फिगर में हमें किसकी वैल्यू पता करनी है, ईसी की, तो इसे हमें टू फाइंड में नोट करना होगा। अब यहाँ पर फर्स्ट फिगर में हमारे पास क्या है, एक ट्राइंगल एबीसी है और यहाँ पर बीसी के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ की गई है जो अदर टू साइड्स को अलग-अलग पॉइंट्स पर कट कर रही है। तो यहाँ पर हमें बीपीटी थ्योरम अप्लाई करना होगा। बीपीटी थ्योरम मतलब बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, जो कि अभी हमने समझा। ओके, तो जब भी ऐसी कंडीशन होती है तो यहाँ पर दो अदर साइड किसमें डिवाइड हो जाती हैं, सेम रेशियो में। यहाँ पर हम स्टेटमेंट नोट कर सकते हैं बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। तो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या हो जाएगा, AD upon DB is equal to किसके बराबर होगा, दूसरी साइड के रेशियो के बराबर। तो दूसरी साइड किस पार्ट में डिवाइड हुई है, एई अपॉन ईसी। अब यहाँ पर हमारे पास क्या है, एडी। तो एडी की प्लेस में हमें क्या नोट करना है, इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू। न्यूमेरिकल वैल्यू कितनी बताई गई है, 1.5 सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर हम बाद में नोट करेंगे, 1.5 नोट कर देते हैं। इसके बाद है डीबी। डीबी किसके बराबर है, 3 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर 3 आ जाएगा, इक्वल एई की वैल्यू कितनी है, 1, और ईसी हमें नहीं पता तो इसे आप एक्स भी अज्यूम कर सकते हैं और ईसी वैसे ही लिखा रहने दीजिए, ये भी करेक्ट है। ओके, तो सबसे पहले पॉइंट रिमूव कर देते हैं और पॉइंट हटाने के बाद क्या होगा, यहाँ पर एक जीरो आ जाएगा। अब यहाँ पर न्यूमरेटर में 15 है और डिनोमिनेटर में 30, तो ये दोनों 15 की टेबल से कैंसिल हो जाएँगे। और अगर आप इसे 5 से कैंसिल करना चाहें तो 5 से भी कैंसिल कर सकते हैं, और अगेन आप इसे 3 से कैंसिल करेंगे तो फिर ये पूरी तरीके से सिंप्लीफाई हो जाएगा। ओके, तो इसे आपको इसकी लोएस्ट फॉर्म में नोट करना है। तो यहाँ पर मैं इसे 15 से कैंसिल कर रही हूँ, 15 वन जार फिफ्टीन और 15 टू जार थर्टी, ये आपको पता ही होगा। 1 अपॉन ई सी वैसे ही रहेगा। अब यहाँ पर हमें 1 अपॉन ई सी की वैल्यू नहीं पता करनी, किसकी वैल्यू पता करनी है, सिर्फ ई सी की। तो यहाँ पर हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करना होगा। ई सी का 1 में मल्टीप्लाई करेंगे, ई सी वैसे ही रहेगा, इक्वल 2 का मल्टीप्लाई 1 में करेंगे तो 2 वैसे ही रहेगा। ओके, या फिर आप इसे इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि इसे पलट दें तो ये हो जाएगा ई सी अपॉन 1, और इसे भी हमें पलटना पड़ेगा तो ये हो जाएगा 2 अपॉन 1। और अगर 1 डिनोमिनेटर में है तो इसे हम इग्नोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर 2 सेंटीमीटर में आंसर होगा क्योंकि सभी जगह सेंटीमीटर दिया गया है। तो ईसी की वैल्यू हमारे पास कितनी आई, 2 सेंटीमीटर्स।
अब इसी तरीके से हमें सेकंड फिगर सॉल्व करना है। यहाँ पर भी डी ई बी सी के पैरेलल है, तो गिवन में हम इसे नोट करेंगे। और यहाँ पर हमें क्या पता करना है, ए डी की वैल्यू। ओके, क्योंकि यहाँ पर भी डी ई बी सी के पैरेलल है और एक ट्राइंगल बन रहा है, तो यहाँ पर भी हम बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम अप्लाई करेंगे। यहाँ पर क्या हो जाएगा, A D upon D B is equal to A E upon E C. अब यहाँ पर ए डी की न्यूमेरिकल वैल्यू हमें पता करनी है, तो ए डी वैसे ही रहेगा, अपॉन डी बी की वैल्यू हमारे पास क्या है 7.2 और सेंटीमीटर बाद में नोट करेंगे। ए ई हमारे पास क्या है 1.8 अपॉन ई सी की वैल्यू हमारे पास कितनी है 5.4। अब यहाँ पर पॉइंट से पॉइंट रिमूव हो जाएगा। यहाँ पर हमें सिर्फ ए डी की वैल्यू पता करनी है, तो 7.2 को हम रिप्लेस कर देंगे। ए डी वैसे ही रहेगा क्योंकि न्यूमरेटर की प्लेस में है। आर एच एस में हमारे पास क्या बचा, 18 पॉइंट हट चुका है अपॉन 54 और 7.2 को हमें रिप्लेस करना होगा, तो ये हो जाएगा इंटू 7.2। डिवाइड में है, दूसरे साइड जाकर मल्टीप्लाई में कन्वर्ट होगा और नीचे कुछ नहीं तो 1 अज्यूम कर सकते हैं और अदरवाइज आप इसे डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पर ए डी वैसे ही रहेगा इक्वल 18 से 54 कैंसिल हो जाएगा 3 टाइम्स में और 3 से 7.2 में आपको डिवाइड करना होगा। 3 टू जार सिक्स, यहाँ पर एक बचेगा, 1 और 2 12, 3 फोर जार 12 और सेंटर में पॉइंट रहेगा, तो ये हो जाएगा 2.4 सेंटीमीटर ए डी की value. And this is our final answer. Next is question number second. अब यहाँ पर बताया गया है E and F are points on the sides P Q and P R respectively. Respectively means क्रम से। तो पी क्यू का पॉइंट क्या है ई और पी आर का पॉइंट एफ है। Of a triangle P Q R, एक ट्राइंगल पी क्यू आर का। For each of the following cases state whether E F is parallel to Q R. तो यहाँ पर तीन कंडीशंस बताई गई हैं, तीनों में हमें चेक करना है कि ई एफ क्यू आर के पैरेलल है या फिर नहीं। तो यहाँ पर एक ट्राइंगल बताया गया है पी क्यू आर, तो सबसे पहले P Q R triangle draw करते हैं, फिर इसके बाद इसे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में ट्राइंगल का नाम बताया गया है पी क्यू आर और यहाँ पर बताया गया कि ई और एफ पी क्यू और पी आर पर पॉइंट्स हैं। पी क्यू पर पॉइंट ई है तो यहाँ पर हो जाएगा ई और पी आर पर कोई पॉइंट एफ है तो यहाँ पर हो जाएगा एफ। फर्स्ट पॉइंट में हमें क्या बताया गया है, पी ई कितना है 3.9 सेंटीमीटर और ई क्यू कितना है 3 सेंटीमीटर्स और पी एफ कितना है 3.6 सेंटीमीटर्स और एफ आर कितना है 2.4 सेंटीमीटर्स। और यहाँ पर हमें क्या पता करना है कि ई एफ क्यू आर के पैरेलल है या फिर नहीं।
यहाँ पर क्या है? ट्राइंगल और अगर ई एफ़ यहाँ पर क्यू आर के पैरेलल है, तब यहाँ पर हमें इसको किसके अकॉर्डिंग सॉल्व करना होगा? बीपीटी के। तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं बाय बीपीटी बीपीटी मतलब बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम तो यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा? PE upon E Q equal P F upon F R यहाँ पर हमें चेक करना है कि ये इस रेशियो में है या फिर नहीं। तो सबसे पहले वैल्यू पुट करते हैं। पीई की वैल्यू यहाँ पर है 3.9, EQ कितना है 3 इक्वल पीएफ कितना है 3.6 और एफ़ आर कितना है 2.4। अब यहाँ से पॉइंट रिमूव करेंगे तो यहाँ पर हमें जीरो नोट करना है। यहाँ पर इन दोनों में पॉइंट है तो पॉइंट हट जाएगा। अब इसके बाद इसे और सिंप्लीफाई करेंगे। थ्री से कैंसिल हो जाएगा, थ्री वन जार थ्री और थ्री थ्री जार नाइन। और इसी तरीके से यहाँ पर डिनोमिनेटर भी थ्री से कैंसिल होगा, थ्री वन जार थ्री और जीरो वैसे ही रहेगा इक्वल। और ये दोनों भी थ्री से कैंसिल हो सकते हैं तो इसे भी थ्री से कैंसिल करेंगे, three one jar three, three to jar six और three eight jar twenty four. Okay, अब यहाँ पर क्या ये दोनों बराबर हैं? ये और सॉल्व नहीं हो सकता एल एच एस, लेकिन आर एच एस और सिंप्लीफाई हो सकता है, लेकिन सिंप्लीफाई होने के बाद भी ये दोनों बराबर नहीं आ सकेंगे। अब यहाँ पर क्योंकि ये दोनों बराबर नहीं है, एक जैसे नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये कंडीशन फॉलो नहीं हो रही। तो जब ये कंडीशन फॉलो नहीं हो रही, इसका मतलब यहाँ पर ई एफ क्यू आर के पैरेलल नहीं है। तो यहाँ पर हमें स्टेटमेंट नोट करना होगा, since PE upon E Q is not equal to P F upon F R, ये दोनों आपस में बराबर नहीं है, therefore E F is not parallel to Q R, इसलिए ई एफ क्यू आर के पैरेलल नहीं है। Okay, next is second point of question number second. यहाँ पर भी हमें सबकी वैल्यूज बताई गई है और सेम वही कंडीशन है। तो सबसे पहले एक ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं पी क्यू आर और फिर इसके बाद इसे वैसे ही सॉल्व करेंगे। यहाँ पर भी सेम वैसे ही डायग्राम ड्रॉ करना होगा और यहाँ पर भी हमें ई एफ क्यू आर के पैरेलल है या फिर नहीं ये पता करना है। यहाँ पर पीई की वैल्यू हमारे पास कितनी है, फोर सेंटीमीटर्स, और क्यू ई की वैल्यू हमारे पास है फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर्स और पी एफ की वैल्यू हमारे पास कितनी है, एट सेंटीमीटर्स और आर एफ की वैल्यू है नाइन सेंटीमीटर्स। यहाँ पर इसे भी हम बीपीटी से सॉल्व करेंगे क्योंकि एक ट्रायंगल है और पैरेलल लाइन है या फिर नहीं ये पता करना है। ओके, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, PE upon E Q is equal to P F upon F R.
तो पी की वैल्यू हमारे पास कितनी है? फोर। ई क्यू की वैल्यू हमारे पास कितनी है? Four point five equal P F कितना है? एट और एफ आर कितना है? नाइन। ओके, पॉइंट यहाँ से रिमूव करेंगे, दूसरी तरफ हमें क्या करना होगा? एक जीरो बढ़ाना होगा। अब यहाँ पर हमारे पास क्या है? फोर्टी अपॉन फोर्टी फाइव। तो सबसे पहले इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे क्योंकि बड़ी वैल्यू है। ओके, तो इसे हम फाइव से अगर कैंसिल करें तो हमारे पास क्या आएगा? Five eight are forty and five nine are forty five. तो इसे सिंप्लीफाई करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ये दोनों एक जैसे आ गए, ये दोनों बराबर है, क्योंकि यहाँ पर P अपॉन ई क्यू और P F upon F R ये दोनों बिल्कुल बराबर हैं, इसलिए ई एफ क्यू आर के पैरेलल है। ओके, तो यहाँ पर इस तरीके से हम स्टेटमेंट नोट कर सकते हैं and this is our final answer. Next is third point of question number second. यहाँ पर भी सबसे पहले एक ट्राइंगल ड्रॉ करेंगे और फिर हमें यहाँ पर भी चेक करना है कि ई एफ क्यू आर के पैरेलल है या फिर नहीं, और कुछ वैल्यूज बताई गई हैं तो सबसे पहले इसे नोट कर देते हैं। अब यहाँ पर पी क्यू मतलब हमें किसकी वैल्यू बताई गई है? इस पूरी लेंथ की। पी से लेकर क्यू तक का डिस्टेंस कितना है? One point two eight centimetres. और इसके बाद हमें क्या बताया गया है? पी आर। तो पी आर मतलब ये पूरी लेंथ, इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी है? Two point five six centimetres. इसके बाद है पी ई, तो पी ई कितना है? ये वाली लेंथ। पी ई की वैल्यू हमारे पास क्या है? Zero point one eight centimetres. और पी एफ की वैल्यू बताई गई है zero point three six centimetres. अब यहाँ पर भी एक ट्रायंगल है और ई एफ क्यू आर के पैरेलल है या फिर नहीं, ये हमें पता करना है। यहाँ पर भी हम इसे बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से सॉल्व करेंगे। अब बीपीटी दो तरीके से सॉल्व की जा सकती है। एक मेथड है हाफ हाफ, कि मतलब आप इसे पी अपॉन ई क्यू और P F upon F R के फॉर्म में नोट कीजिए। और दूसरा तरीका है हाफ एंड फुल या फुल एंड हाफ। इसमें क्या होगा, इसमें आप एक हाफ वैल्यू लेंगे और एक पूरी वैल्यू लेंगे। ओके, तो यहाँ पर आप इसे इस तरीके से भी नोट कर सकते हैं पी अपॉन पी क्यू, क्योंकि यहाँ पर ई क्यू की वैल्यू नहीं बताई गई तो इसे हम इग्नोर कर सकते हैं। ओके, और सिमिलरली यहाँ पर हो जाएगा P F upon P R. तो यहाँ पर हम नोट करेंगे P upon P Q half and full equal, इसी तरीके से P F upon P R, क्योंकि यही वैल्यूज हमें पता है। अब यहाँ पर पी की वैल्यू हमारे पास क्या है? जीरो पॉइंट वन एट और पी क्यू की वैल्यू हमारे पास क्या है? One point two eight equal P F कितना है? जीरो पॉइंट थ्री सिक्स और पी आर कितना है? टू पॉइंट फाइव सिक्स। अब इसे हमें सॉल्व करना है और देखना है ये दोनों बिल्कुल बराबर आ रहे हैं या फिर नहीं। तो पॉइंट से यहाँ पर पॉइंट रिमूव हो जाएगा क्योंकि बिल्कुल बराबर डिजिट है पॉइंट के बाद, और यहाँ पर भी पॉइंट से पॉइंट रिमूव हो जाएगा।
तो यहाँ पर हमारे पास क्या बचा? Eighteen upon one hundred twenty eight equal और आर एच एस में हमारे पास बचा thirty six upon two hundred fifty six. अब यहाँ पर इन दोनों में पहले हम किसे सिंप्लीफाई करेंगे? जो वैल्यू बड़ी है। Two one jar two, two eight jar sixteen. यहाँ पर डिनोमिनेटर भी टू से कैंसिल होगा, two one jar two, two two jar four, one बचा one six sixteen, two eight jar sixteen. नहीं समझ में आया टू से डिवाइड करके देखिएगा तो यहाँ पर वन हंड्रेड ट्वेंटी एट आ जाएगा। अब यहाँ पर eighteen upon one hundred twenty eight है और यहाँ पर भी eighteen upon one hundred twenty eight. तो यहाँ पर ये दोनों क्या है? बराबर हैं। यहाँ पर हम स्टेटमेंट नोट कर सकते हैं, since P upon P Q is equal to P F upon P R, therefore E F is parallel to Q R and this is our final answer. Next is question number third. अब यहाँ पर बताया गया है कि एक फिगर है और इसमें एल एम सी बी के पैरेलल है। एल एम ये है और सी बी ये है, ये इसके पैरेलल है and L N is parallel to C D और एल एन सी डी के पैरेलल है। तो हमें क्या प्रूव करना है कि A M upon A B is equal to A N upon A D. यहाँ पर हमें जो कुछ भी दिया गया है इसे हम गिवन में नोट कर सकते हैं और हमें जो कुछ भी प्रूव करना है उसे हम टू प्रूव में नोट कर सकते हैं। तो गिवन टू प्रूव और गिवन टू फाइंड ये सब नोट करना बहुत जरूरी है। ओके, फर्स्ट कंडीशन हमारे पास क्या है? L M is parallel to C B. यहाँ पर एल एम सी बी के पैरेलल है, ये सी बी है, इसके पैरेलल है। यहाँ पर किस ट्राइंगल की बात की जा रही है? ट्राइंगल ए बी सी की। यहाँ पर अगर आप ब्रैकेट में नोट करना चाहें इन ट्राइंगल ए बी सी तो नोट कर सकते हैं, इससे आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि किस ट्राइंगल के अंदर ये दोनों पैरेलल लाइंस हैं। अब यहाँ पर एक ट्राइंगल है और दो पैरेलल लाइंस हैं, तो यहाँ पर हम कौन सी थ्योरम अप्लाई करेंगे? बीपीटी। यहाँ पर हम स्टेटमेंट नोट कर सकते हैं बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। अब इसके अकॉर्डिंग क्या होगा? यहाँ पर A M upon M B हो जाएगा, तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं A M upon M B is equal to किसके बराबर होगा? A L upon L C. यहाँ पर हमारे पास क्या आया? A M upon M B is equal to A L upon L C. तो यहाँ पर हमें प्रूफ क्या करना है? A M upon A B, और ये तो मैच नहीं कर रहा। इसी तरीके से यहाँ पर डिनोमिनेटर में ए बी है और यहाँ पर एम बी, तो ये भी मैच नहीं कर रहा है।
तो इसे हमें एग्जैक्ट सेम करना होगा, इसलिए हम इसे और सॉल्व करेंगे। ओके, यहाँ पर इट्स इम्प्लाइज का साइन बनाएँगे और इसे हमें पलटना होगा। अब हम इसे पलट क्यों रहे हैं ये भी मैं आपको अभी बताती हूँ। यहाँ पर M B upon A M हो जाएगा इक्वल, और यहाँ पर ये भी पलटेगा तो ये हो जाएगा L C upon A L. अब इसके रेसिप्रोकल के बाद हमें इसमें वन ऐड करना है दोनों ही साइड। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास है M B upon A M, इसमें हम वन ऐड करेंगे। आर एच एस में हमारे पास है L C upon A L, इसमें भी हमें वन ऐड करना होगा। दोनों साइड हमें सेम चेंजेस करने होंगे। अगर हम इसका रेसिप्रोकल नोट कर रहे हैं तो दोनों साइड का नोट करना होगा, और वन ऐड कर रहे हैं तो दोनों साइड वन ऐड करना होगा, जिसका मतलब है कि ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे ऊपर था, कुछ भी चेंज नहीं हुआ। ओके, अब इसके बाद इसे हमें एलसीएम लेकर सॉल्व करना होगा। यहाँ पर ये फ्रैक्शन के फॉर्म में है तो वन के नीचे कुछ नहीं, वन एज्यूम कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम एलसीएम लें तो हमारे पास क्या आएगा, ए एम। तो एम बी के नीचे ए एम है तो एम बी वैसे ही रहेगा, इसमें हम किसी का भी मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। लेकिन वन के नीचे क्या है, वन, जो कि ए एम से मैच नहीं कर रहा, तो यहाँ पर ए एम होना चाहिए था, ए एम का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ए एम आ जाएगा। ओके, तो जहाँ पर जो कुछ कम है वो नोट करना होगा। ए एम से एम मैच कर रहा है तो कैंसिल हो गया, और जहाँ पर नहीं मैच कर रहा वहां पर नोट करना है। ओके, इक्वल सिमिलरली यहाँ पर भी ए एल एलसीएम हो जाएगा, एल सी वैसे ही रहेगा क्योंकि ए एल मैच कर रहा है, प्लस, और यहाँ पर ए एल नहीं है इसके डिनोमिनेटर में तो यहाँ पर ए एल आ जाएगा क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करने पर कुछ भी चेंज नहीं होगा। अब यहाँ पर एल एच एस में हमारे पास क्या आया, M B plus A M upon A M. तो M B plus A M किसके बराबर है, तो यहाँ पर इस ट्रायंगल में देखिए एम बी और ए एम, इन दोनों को मिलाकर क्या बन रहा है, ए बी। एक पूरी लाइन कंप्लीट हो रही है, तो इन दोनों से मिलकर क्या बना, ए बी। तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं इस पूरे की जगह पर ए बी और अपॉन ए एम वैसे ही रहेगा। और नहीं समझ में आया तो साइड में आप नोट कर सकते हैं since M B plus A M is equal to किसके बराबर है, ए बी के बराबर। ओके, इसके बाद इक्वल वैसे ही रहेगा। आर एच एस में भी हमारे पास L C plus A L है, यहाँ पर एल सी और ए एल इन दोनों को मिलाने से क्या बन रहा है, ए सी। एक पूरी लाइन कंप्लीट हो रही है, तो यहाँ पर इस पूरे की जगह पर क्या आ जाएगा, ए सी और अपॉन ए एल वैसे ही रहेगा। और यहाँ पर अगर आप साइड में नोट करना चाहें A L plus L C या फिर L C plus A L किसके बराबर है, ए सी के बराबर, तो आप नोट कर सकते हैं। अगर आपको इतना समझ में आ गया है तो इसके आगे का भी आपको इजीली समझ में आ जाएगा।
अब यहाँ पर हमें इट्स इम्प्लाइज का साइन बनाना होगा और इसका रेसिप्रोकल नोट करना होगा, इसे फिर से पलटना होगा, क्योंकि हमने इसे पलट कर सॉल्व किया था। तो यहाँ पर A M upon A B हो जाएगा इक्वल और आर एच एस की वैल्यू भी पलट जाएगी, ये हो जाएगा A L upon A C क्योंकि यहाँ पर हमें क्या प्रूव करना है A M upon A B यहाँ पर स्टार्टिंग में हमने इसका रेसिप्रोकल क्यों नोट किया? क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन में हमें क्या प्रूव करना है? A M upon A B तो यहाँ पर एम बी नहीं है। तो अगर हम इसमें वन ऐड करते दोनों साइड तो एलसीएम इसमें एम बी ही रहता। एम बी हमें नहीं प्रूव करना था, इसलिए हमने इसका रेसिप्रोकल नोट किया, फिर इसमें वन ऐड किया और इसे सॉल्व किया तो हमारे पास एम बी जो था वो किसमें कन्वर्ट हो गया? ए बी में। और फिर इसका रेसिप्रोकल नोट किया तो एल एच एस वाली वैल्यू हमारे पास आ गई, जिसे हमें प्रूव करना था। अब इसी तरीके से हमें आर एच एस की वैल्यू लानी है और फिर इसके बाद इसे कंपेयर कर देंगे तो ये प्रूव हो जाएगा। क्योंकि जो कुछ भी हमें प्रूव करना है उसमें से एल एच एस की वैल्यू हमारे पास आ गई तो इसे हम इक्वेशन फ़र्स्ट अज्यूम कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं अगेन, और दूसरी कंडीशन हमारे पास क्या है, L N is parallel to C D और यहाँ पर अगर आप सिंस का साइन बनाना चाहें तो बना सकते हैं। यहाँ पर एल एन हमारे पास ये है और सी डी ये है, तो ये दोनों क्या है, पैरेलल हैं। तो यहाँ पर अगर ये दोनों पैरेलल हैं तो ट्रायंगल हमारे पास कौन सा है, ए सी डी। यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं इन ट्रायंगल ए सी डी, क्योंकि यहाँ पर भी एक ट्रायंगल है और दो लाइंस पैरेलल हैं, तो यहाँ पर इसे भी हम रेशियो में नोट कर सकते हैं। इसका रेशियो क्या हो जाएगा, A L upon L C is equal to A N upon N D. Okay, अब इसे भी सेम वैसे ही सॉल्व करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले इसका रेसिप्रोकल नोट करना होगा, क्योंकि जो हमें प्रूव करना है उसमें एन डी नहीं है, क्या है, डी ए है। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले इसे पलट देते हैं, ये हो जाएगा L C upon A L is equal to और ये हो जाएगा N D upon A N. अब इसके बाद यहाँ पर इन दोनों में हमें वन ऐड करना है, तो ये हो जाएगा L C upon A L plus one equal N D upon A N plus one. अब इसके बाद इसे एलसीएम लेकर सॉल्व करना होगा, तो यहाँ पर एलसीएम हो जाएगा ए एल, एल सी वैसे ही रहेगा, प्लस यहाँ पर वन है तो ए एल आ जाएगा, और आर एच एस में एलसीएम हमारे पास क्या है, ए एन, एन डी वैसे ही रहेगा, प्लस ए एन का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ए एन हो जाएगा।
अब यहाँ पर हमारे पास क्या है? L C plus A L upon A L. तो एल सी और ए एल इन दोनों को ऐड करने पर हमारे पास क्या आ रहा है? ए सी। तो यहाँ पर हमें क्या नोट करना होगा? ए सी इस पूरे की जगह पर और ए एल वैसे रहेगा इक्वल। और सिमिलरली आर एच एस में हमारे पास है N D plus A N, तो एन डी और ए एन इन दोनों को मिलाने पर हमारे पास क्या आ रहा है? ए डी। तो यहाँ पर हो जाएगा A D upon A N वैसे रहेगा। अब यहाँ पर इसका हमें रेसिप्रोकल पता करना होगा, क्योंकि हमें क्या प्रूव करना है? A N upon A D. Okay, इसका जस्ट ऑपोजिट। यहाँ पर एल एच एस में हो जाएगा A L upon A C is equal to और आर एच एस में हमारे पास क्या आ जाएगा? A N upon A D. Okay, जिस तरीके से हमारे पास इक्वेशन फर्स्ट आई थी इसी तरीके से ये हमारे लिए क्या है? इक्वेशन नंबर सेकंड। अब यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट में हमारे पास क्या आया? A M upon A B is equal to A L upon A C. और इक्वेशन सेकंड में हमारे पास क्या आया? A L upon A C is equal to A N upon A D. यहाँ पर ए एल अपॉन ए सी दोनों ही इक्वेशन में है, तो इसका मतलब यहाँ पर आई हुई सभी वैल्यूज आपस में बराबर हैं। अब इन इक्वेशंस को हमें कंपेयर करना होगा, तो यहाँ पर जो एग्जैक्ट सेम वैल्यू है वो कैंसिल हो जाएगी। अब यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं from equation first and equation second, इन, इन दोनों इक्वेशन से क्या प्रूव हो रहा है कि A M upon A B किसके बराबर है? A N upon A D के, क्योंकि A L upon A C यहाँ पर इन दोनों में है तो ये कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को हम क्या कर रहे हैं? कंपेयर कर रहे हैं। तो सिंपल है, जो मैच कर रहा है उसे इग्नोर कर देंगे, जो मैच नहीं कर रहा उसे हम इक्वल के साइन के साथ नोट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर सभी आपस में बराबर हैं। अब ये प्रूफ हो चुका है तो यहाँ पर हम नोट कर देंगे हेंस प्रूव्ड। और इसका एक शॉर्टकट मेथड है, उससे भी आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन एग्जामिनर आपको हो सकता है पूरे फुल मार्क्स ना दे, क्योंकि वो एक शॉर्टकट मेथड है, वहां पर वैल्यूज आई कैसे ये नहीं बताया जाता, इसलिए उसमें फुल मार्क्स नहीं मिलते हैं। तो अगर आप पूरे फुल मार्क्स गेन करना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं, तो आपको इसे स्टेप बाय स्टेप इसी तरीके से सॉल्व करना होगा जैसे मैंने अभी इसे आपको बताया है। अदरवाइज आप इसका शॉर्टकट मेथड अप्लाई करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, अगर आपको ये नहीं समझ में आया तब। इसका शॉर्टकट मेथड वही है जो सेकंड क्वेश्चन का थर्ड पॉइंट था, जिसमें हमने क्या लिया था, हाफ फुल वैल्यू। ओके, तो यहाँ पर आप A M upon A B लिख सकते हैं, तो, तो आपके पास फर्स्ट इक्वेशन आएगी जिसमें एल एच एस की वैल्यू होगी और इसी तरीके से A N upon A D लिख सकते हैं हाफ एंड फुल मेथड से। और आपके पास सेकंड इक्वेशन आएगी, फिर दोनों को कंपेयर कर दीजिएगा। कंपेयर करने के बाद जो मैच कर रहा है उसे इग्नोर कर देंगे क्योंकि वो कैंसिल हो जाएगा, और जो मैच नहीं कर रहा वो इक्वल के साइन के साथ नोट करना होगा। Next is question number four. अब यहाँ पर हमारे पास एक फिगर दिया गया है और इसमें बताया गया है कि डी ई ए सी के पैरेलल है और डी एफ ए ई के पैरेलल है। तो यहाँ पर हमें क्या प्रूव करना है कि B F upon F E और बी ई अपॉन ई सी ये दोनों आपस में बराबर है। इसे हम गिवन और टू प्रूव में नोट कर सकते हैं। तो सबसे पहली कंडीशन हमारे पास क्या है कि D E is parallel to A C, तो यहाँ पर हमें इसे नोट करना होगा और सिंस का साइन भी बना सकते हैं। ये हो जाएगा D E is parallel to A C, ये डी ई है और ये ए सी है, तो ये दोनों आपस में पैरेलल हैं। तो यहाँ पर किस ट्रायंगल की बात की जा रही है, ट्रायंगल बी सी ए या फिर बी ए सी बी से आप नोट कर सकते हैं। यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं इन ट्रायंगल बी सी ए। अब यहाँ पर इस ट्रायंगल में डी ई और ए सी दो पैरेलल लाइन है, तो किसी भी ट्रायंगल में जब दो पैरेलल लाइन होती हैं तो वहां पर हमें कौन सी थ्योरम अप्लाई करनी है, बीपीटी। ओके, तो पहला रेशियो हमारे पास क्या होगा, B D upon D A, और दूसरा रेशियो क्या होगा, बी ई, बी से लेकर ई तक, क्योंकि डी ई यहाँ पर पैरेलल है, अपॉन ई सी। तो यहाँ पर हम नोट कर देते हैं, फर्स्ट रेशियो हो जाएगा B D upon D A is equal to दूसरा रेशियो हो जाएगा बी ई अपॉन ई सी। अब यहाँ पर हमें क्या प्रूव करना है, B F upon F E is equal to B E upon E C. तो बी ई अपॉन ई सी हमारे पास आ गया राइट हैंड साइड वाली वैल्यू। इसे हम direct equation number first assume कर सकते हैं। ओके, इसे और सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। और यहाँ पर हम देयरफॉर का साइन भी बना सकते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास एक और कंडीशन है जिसमें बताया गया है कि डी एफ ए ई के पैरेलल है, तो यहाँ पर इसे हमें नोट करना होगा सिंस के साइन के साथ, और अगर आप यहाँ पर अगेन नोट करना चाहें तो कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या पैरेलल है, डी एफ और ए ई, ये दो लाइंस पैरेलल है। यहाँ पर किस ट्रायंगल की बात हो रही है, बी ई ए या फिर बी ए ई की। यहाँ पर हम नोट कर देंगे इन ट्रायंगल बी ई ए। अब यहाँ पर भी एक ट्रायंगल है और दो लाइन पैरेलल है, तो यहाँ पर भी हमें कौन सी थ्योरम अप्लाई करनी है, बी पी टी। अब यहाँ पर इसका रेशियो क्या होगा, B D upon D A is equal to B F upon F E. Okay, तो यहाँ पर हम नोट कर देंगे B D upon D A is equal to B F upon F E.
अब यहाँ पर हमें प्रूफ क्या करना है? B F upon F E तो B F upon F E हमारे पास इस इक्वेशन में है तो इसे हम इक्वेशन नंबर सेकंड अज्यूम कर सकते हैं। अब यहाँ पर एल एच एस और आर एच एस इन दोनों की वैल्यूज हमारे पास आ चुकी हैं। तो इन दोनों इक्वेशन को हमें क्या करना होगा? कंपेयर। यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं from equation first and second. तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड में क्या एग्जैक्ट सेम वैल्यू है? B D upon D A. तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, क्या बचेगा? B E upon E C is equal to B F upon F E. तो इसे हमें यहाँ पर नोट करना होगा। यहाँ पर चाहे आप B F upon F E is equal to B E upon E C note कीजिए इसे, या फिर B E upon E C is equal to B F upon F E, एक ही बात है। किसी को भी हम पहले और बाद में नोट कर सकते हैं। यही हमें प्रूव करना था, इसे हमने प्रूव कर दिया। लास्ट में हम नोट करेंगे hence proved. Next is question number five. अब यहाँ पर दो कंडीशंस बताई गई हैं और हमें क्या प्रूव करना है? E F is parallel to Q R. Okay, show that का मतलब होता है प्रूव करना। तो जो कुछ भी हमें दिया गया है उसे नोट करते हैं, फिर इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर फर्स्ट कंडीशन हमारे पास क्या है? D E is parallel to O Q. तो सबसे पहले इसकी फर्स्ट कंडीशन नोट कर देते हैं। अब यहाँ पर डी ई ये है और ओ क्यू ये है, तो ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल हैं और यहाँ पर एक ट्रायंगल बन रहा है। ट्रायंगल का नाम है पी क्यू ओ, या फिर आप इसे पी ओ क्यू भी नोट कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक ट्रायंगल है और इसके पैरेलल एक लाइन ड्रॉ की गई है, तो इसे भी हम बीपीटी से सॉल्व करेंगे। यहाँ पर इसका रेशियो क्या होगा? PE upon E Q is equal to P D upon D O. Okay, तो यहाँ पर इसे नोट कर देते हैं। अब यहाँ पर इस रेशियो को क्या हम इक्वेशन फर्स्ट अज्यूम कर सकते हैं? तो हमें क्या प्रूव करना है? E F is parallel to Q R. तो पहले इसका रेशियो हम पता कर लेते हैं ताकि हमें प्रूव करने में आसानी हो। ओके, तो ई एफ कहाँ है? ई एफ है ये, और क्यू आर कहाँ है? क्यू आर एकदम लास्ट में है। तो यहाँ पर कौन सा ट्राइंगल बन रहा है? Triangle P Q R. Okay, तो यहाँ पर इसकी साइड्स का रेशियो क्या होगा? पहली साइड होगी P upon E Q equal, दूसरी साइड क्या हो जाएगी? P F upon F R. Okay, यहाँ पर पूरा फुल ट्राइंगल बन रहा है। अब हमें जो प्रूफ करना है उसमें से एल एच एस की वैल्यू हमारे पास आ चुकी है जो कि एग्जैक्ट सेम वैल्यू है, तो इसे हम direct equation number first assume कर सकते हैं। अब इसके बाद सेकंड कंडीशन हमें क्या बताई गई है? D F is parallel to O R. Okay, यहाँ पर डी एफ और ओ आर ये दोनों पैरेलल है। यहाँ पर कौन सा ट्राइंगल बन रहा है? पी ओ आर या पी आर ओ। यहाँ पर इस ट्राइंगल का रेशियो क्या होगा? P D upon D O equal P F upon F R. Okay, अब यहाँ पर हमारे पास क्या है? P F upon F R जो हमें प्रूफ करना है उसके आर एच एस से मैच कर रहा है, तो इसे हम इक्वेशन नंबर सेकंड अज्यूम कर सकते हैं। यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं from equation first and second, और इससे हमें क्या पता चल रहा है कि P D upon D O P D upon D O से कैंसिल हो गया क्योंकि एग्जैक्ट सेम है, और यहाँ पर P E upon E Q P F upon F R के बराबर आ गया। अब यहाँ पर हमें क्या प्रूव करना है? E F is parallel to Q R और इसका रेशियो क्या है? P upon E Q is equal to P F upon F R. हमने दो तरीके की थ्योरम पढ़ी थी, पहला था पीपीटी और दूसरा था कन्वर्स ऑफ बीपीटी। तो यहाँ पर रेशियो हमारे पास है तो इसका कन्वर्स क्या होगा? ये पैरेलल में कन्वर्ट होगा। ओके, तो रेशियो यहाँ पर मैच कर रहा है तो इसका मतलब E F is parallel to Q R है यहाँ पर। ओके, तो इसमें हम कौन सी थ्योरम अप्लाई करेंगे? कन्वर्स ऑफ बीपीटी या फिर converse of Thales theorem. Okay, तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं सिंस और देयरफॉर में हमारे पास आ जाएगा E F is parallel to Q R, और साइड में हम नोट कर सकते हैं बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी कि बीपीटी को जब हमने कन्वर्स किया तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया? पैरेलल में। ओके, यही हमें प्रूव करना था और ये हमने प्रूव कर दिया। Next is question number six. अब यहाँ पर एक फिगर दिया गया है और इसमें बताया गया है कि ए बी सी ये पॉइंट्स हैं। कहाँ पर पॉइंट्स है? ओ पी, ओ क्यू और ओ आर पर। ठीक है, तो यहाँ पर ओ पी, ओ क्यू और ओ आर इसमें ए बी सी पॉइंट्स हैं such that A B is parallel to P Q. यहाँ पर ये पॉइंट्स इस तरीके से हैं कि ए बी पी क्यू के पैरेलल है and A C is parallel to P R और ए सी पी आर के पैरेलल है। तो यहाँ पर हमें शो करना है कि बी सी क्यू आर के पैरेलल है। यहाँ पर ए बी पी क्यू के पैरेलल है, ए सी पी आर के पैरेलल है, ये हमें बताया गया है, लेकिन बी सी क्यू आर के पैरेलल है या फिर नहीं ये हमें नहीं बताया गया, ये हमें प्रूव करना है। अब यहाँ पर फिगर आपको दो तरीके से दिया जा सकता है। पहला तरीका यह है कि सिर्फ पॉइंट्स आपको दिए हों बी सी के, बी से लेकर सी तक कोई भी लाइन ड्रॉ नहीं की गई हो। और दूसरा फिगर ऐसा भी हो सकता है जिसमें बी से लेकर सी तक एक लाइन ड्रॉ की गई हो। अगर यहाँ पर लाइन होगी तो फिर वो क्यू आर के पैरेलल होगी। ओके, ये हमें प्रूव करना है। और अगर लाइन नहीं दी गई होगी तो यहाँ पर हमें कंस्ट्रक्शन में नोट करना है ज्वाइन बी सी। ओके, और अगर ये पहले से ज्वाइंड है तो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन नहीं नोट करेंगे। ओके, अब इसके बाद इसे भी सेम वैसे ही प्रूव करना होगा। तो यहाँ पर फर्स्ट कंडीशन हमारे पास क्या है, अब ए बी और पी क्यू ये दोनों किस ट्राइंगल के अंदर हैं, ट्राइंगल ओ पी क्यू। अब यहाँ पर इसका रेशियो क्या होगा, O A upon A P. आप किसी को भी पहले और बाद में नोट कर सकते हैं, इसे आप ए ओ भी नोट कर सकते हैं, equal O B upon B Q. अब यहाँ पर हमारे पास एक इक्वेशन आई, तो क्या हम इसे इक्वेशन फर्स्ट अज्यूम कर सकते हैं? सबसे पहले हमें चेक करना होगा कि इसका रेशियो क्या आएगा जिसे हमें प्रूव करना है। तो यहाँ पर बी सी क्यू आर के पैरेलल है, तो बी सी क्यू आर के पैरेलल है इस वाले ट्रायंगल में, जिस ट्रायंगल का नाम है ओ क्यू आर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका ratio, O B upon B Q is equal to O C upon C R. तो O B upon B Q इससे मैच कर रहा है, तो इसे हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट अज्यूम कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देयरफॉर का साइन बनाएंगे और यहाँ पर नोट कर देंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब इसी तरीके से सेकंड कंडीशन हमारे पास क्या है, A C is parallel to P R. अब ए सी और पी आर ये दोनों कहाँ पर पैरेलल हैं, ए सी यहाँ पर है और पी आर ये है। ये दोनों किस ट्राइंगल के अंदर हैं, triangle O P R. Okay, अब यहाँ पर इसका रेशियो क्या होगा, O A upon A P या ए ओ भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ओ ए नोट किया है तो ये भी ओ ए हो जाएगा upon A P is equal to O C upon C R. अब यहाँ पर देखो ये जो हमें प्रूव करना है उससे मैच कर रहा है, तो इसे हम इक्वेशन नंबर सेकंड अज्यूम कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमें इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड इन दोनों को कंपेयर करना होगा। कंपेयर करने पर O A upon A P, O A upon A P से कैंसिल होगा क्योंकि इसकी पर्टिकुलर वैल्यू होती है वन। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा, O B upon B Q is equal to O C upon C R. यहाँ पर हमें रेशियो नहीं बताना है, हमें क्या प्रूव करना है कि बी सी क्यू आर के पैरेलल है। तो इसका रेशियो हमारे पास आ चुका है, यहाँ पर आ जाएगा therefore B C is parallel to Q R. और ये कैसे प्रूव हुआ, by converse of B P T. Okay, यहाँ पर हमें इसे ही प्रूव करना था और ये प्रूव हो गया। Next is question number seven. अब यहाँ पर हमें बताया गया है यूजिंग थ्योरम नंबर फर्स्ट। तो अगर यहाँ पर ट्रायंगल की बात की जा रही है तो थ्योरम फर्स्ट क्या होगी, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। यहाँ पर हमें बताया गया है prove that a line drawn through the middle point of one side of a triangle parallel to another side bisects the third side. यहाँ पर ट्रायंगल की बात की गई है तो सबसे पहले एक ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं और इसे आप क्लास नाइन्थ में भी प्रूव कर चुके हैं। लेट सपोज यहाँ पर एक ट्रायंगल है जिसका नाम है ए बी सी।
अब यहाँ पर हमें बताया गया कि एक लाइन हमें ड्रॉ करनी है मिडल पॉइंट से किसी एक साइड के। तो लेट सपोज़ यहाँ पर ए बी है, इसका मिडल पॉइंट मतलब बीच का पॉइंट क्या है? डी। ओके, कुछ भी अज्यूम कर सकते हैं ई एफ़ जी एच। तो इस पॉइंट से अगर हम एक लाइन ड्रॉ करें और कैसी line? Parallel to another side. Okay, तो इस लाइन से पैरेलल अगर एक लाइन ड्रॉ करें, अनदर मतलब दूसरी साइड ये हुई बी सी, तो इसके पैरेलल अगर हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे तो फिर थर्ड साइड क्या है? ए सी। तो ये थर्ड साइड को क्या करता है? बाइसेक्ट करता है। बाइसेक्ट का मतलब है दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो लेट सपोज़ ये पॉइंट ई पर इसे डिवाइड करेगा, जो कि इसकी थर्ड साइड है। तो अब यहाँ पर जितना कुछ भी हमने किया है वो सब गिवन में नोट कर देंगे। यहाँ पर मिड पॉइंट हमने क्या अज्यूम किया? डी। आप इसे कुछ भी अज्यूम कर सकते हैं और यहाँ पर नोट कर सकते हैं the mid point is D in triangle ABC of side AB. और क्वेश्चन में दी गई इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग जो लाइन यहाँ से ड्रॉ की जाएगी वो पैरेलल होगी बीसी के, मतलब अनदर साइड के। तो यहाँ पर हमने लिख दिया and D is parallel to BC, okay, जो कि क्वेश्चन में ही बताया गया है। और जब ये लाइन जाएगी तो तीसरी साइड को ये बाइसेक्ट करेगी, ये हमें प्रूव करना है। तो ये लाइन कहाँ तक जा रही है? तीसरी साइड तक। और इस पॉइंट का नाम हमने क्या लिख दिया? ई। तो यहाँ पर ये कहाँ पर जाकर मिल रही है? पॉइंट ई पर। ओके, अब यहाँ पर हमें ये प्रूव करना है कि ये इसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, दो इक्वल पार्ट्स में। बाइसेक्ट का मतलब होता है इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना, बाय मीन्स होता है दो। ओके, तो दो इक्वल पार्ट्स में इसे ये डिवाइड कर रही है। तो यहाँ पर हमें क्या प्रूव करना है? A E is equal to E C. अब यहाँ पर हमें इंफॉर्मेशन दी गई है कि डी मिड पॉइंट है, किसका मिड पॉइंट है? ए बी साइड का। ओके, तो यहाँ पर हमें नोट करना होगा since D is the mid point of A B. अब इसकी वजह से क्या हो रहा है, ये दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, मतलब जितना बड़ा ए डी है उतना ही बड़ा डी बी होगा। ओके, मतलब ये दो बराबर पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है क्योंकि ये इसका बीच का पॉइंट है। तो यहाँ पर हम क्या नोट कर सकते हैं, A D is equal to D B या D B is equal to A D, एक ही बात है। और इसे हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट अज्यूम कर सकते हैं और यहाँ पर हम देयरफॉर का साइन बना सकते हैं। अब यहाँ पर एक ट्रायंगल है और दो पैरेलल लाइंस हैं, तो यहाँ पर हमें कौन सी थ्योरम अप्लाई करनी है? बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। तो उसमें क्या होता है, साइड्स रेशियो में होते हैं। तो यहाँ पर अगर फर्स्ट साइड ए बी को अगर हम रेशियो में डिवाइड करें तो इसका रेशियो क्या होगा, A D upon D B. तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं सिंस, और A B upon D B की वैल्यू हमेशा क्या होगी, वन। कोई भी साइड का रेशियो अगर बिल्कुल बराबर रेशियो है तो हमेशा उसकी वैल्यू वन होती है।
कैसे वन होती है? अब देखो ए डी डी बी के बराबर है तो ए डी की जगह पर चाहे आप डी बी नोट कीजिए या डी बी की जगह पर ए डी नोट कीजिए, एक ही बात है। तो लेट सपोज़ ए डी वैसे लिख देते हैं और डी बी की जगह पर नोट कर देते हैं ए डी ओके क्योंकि ये दोनों बिल्कुल बराबर हैं तो इनको हम क्या कर सकते हैं? सेम कर सकते हैं। तो जब ये सेम हो जाएँगे तो ये कैंसिल हो जाएँगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? वन क्योंकि सेम होने पर वैल्यू क्या आ जाती है? वन वन टाइम में ये डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं therefore A D upon D B is equal to one किसके बराबर होगा? वन के बराबर अगर बिल्कुल एग्जैक्ट सेम नाप का है। तो इसे हम इक्वेशन नंबर सेकेंड अज्यूम कर सकते हैं। अब इसके आगे क्या है? D E is parallel to B C तो डी ई अगर यहाँ पर बी सी के पैरेलल है तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं since D E is parallel to B C तो यहाँ पर डी ई ये है और बी सी ये है, ये एक ट्रायंगल के अंदर है और ट्रायंगल का नाम है ए बी सी तो यहाँ पर हमें बीपीटी अप्लाई करना होगा और साइड्स को रेशियो में डिवाइड करके लिखना होगा। इसका रेशियो क्या होगा? A D upon D B is equal to A E upon E C अब यहाँ पर इक्वेशन सेकंड में हमारे पास क्या है? A D upon D B is equal to one तो ए डी अपॉन डी बी की जगह पर हम क्या नोट कर सकते हैं? One equal A E upon E C वैसे ही रहेगा। और यहाँ पर साइड में आप इसे मेंशन कर सकते हैं from equation number second okay कि ये वन कहाँ से आया? इक्वेशन सेकंड से। अब यहाँ पर हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करना होगा। ई सी और वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो ई सी वैसे ही रहेगा इक्वल ए ई वैसे ही रहेगा। तो यहाँ पर हमें क्या प्रूव करना था? A is equal to E C और हमारे पास क्या आया? E C is equal to A तो ये एक ही बात है। दोनों बिल्कुल बराबर हैं तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं hence proved. Next is question number eight. अब यहाँ पर बताया गया है यूजिंग थ्योरम टू और अगर यहाँ पर ट्रायंगल की बात की गई है तो थ्योरम टू क्या होगा? कन्वर्स ऑफ़ बीपीटी अब यहाँ पर क्या बताया गया है? Prove that the line joining the mid points of any two sides of a triangle is parallel to the third side और इसे भी आप क्लास नाइन में प्रूव कर चुके हैं ओके यहाँ पर क्या है? ट्रायंगल तो सबसे पहले एक ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं और इस ट्रायंगल का कुछ नाम रख देते हैं ए बी सी अब यहाँ पर हमें बताया गया है कि कोई भी दो साइड हैं, उनके मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करती हुई एक लाइन है जो कि थर्ड साइड के पैरेलल है, ये आपको प्रूव करना है। लेट सपोज़ यहाँ पर टू साइड्स हैं ए बी और ए सी और इनके मिड पॉइंट का नाम है डी और ई। इनको ज्वाइन करती हुई एक लाइन है। अब हमें क्या प्रूव करना है कि वो लाइन तीसरी वाली साइड के पैरेलल होगी, ओके? दो साइड तो यही है जिनका मिडल पॉइंट हमने लिया और तीसरी साइड ऐसी है जिसमें मिडल पॉइंट नहीं है। इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन करती हुई लाइन थर्ड वाली साइड के पैरेलल है, ये हमें प्रूव करना है। और थर्ड साइड यहाँ पर क्या है? BC तो यहाँ पर गिवन में हम क्या नोट करेंगे? D and E are the mid points of side A B and A C और जिसे हमने एक लाइन से ज्वाइन कर दिया। अब हमें क्या प्रूव करना है कि DE is parallel to BC कि डीई बीसी के पैरेलल है। अगर डीई बीसी के पैरेलल है तो यहाँ पर कौन सी थ्योरम अप्लाई होगी? पीपीटी और उसके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए? AD upon DB is equal to A upon E C okay जब ऐसा रेशियो हमारे पास आएगा, तब डीई बीसी के पैरेलल हो जाएगा।
मैंने यहाँ पर बाय मिस्टेक ईसी की जगह पर एसी नोट कर दिया है तो आप इसे करेक्ट कर लेना।
अब यहाँ पर क्या बताया गया है? D and E are the mid points of side A B and A C तो इसे आप अपनी लैंग्वेज में नोट कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक एक पॉइंट को नोट करते हैं। तो सबसे पहले क्या बताया गया है कि डी मिड पॉइंट है किसका? ए बी का। अगर डी इसका मिड पॉइंट है तो ये इस ए बी साइड को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। तो यहाँ पर इसके दो इक्वल पार्ट्स क्या होंगे? A D equal D B okay मतलब यहाँ पर ए डी डी बी के बराबर होगा। यहाँ पर क्या प्रूव करना है? D is parallel to B C तो इसे प्रूव करने से पहले हमें इसका रेशियो पता करना होगा। तो रेशियो हमें यहाँ पर पता करना है तो ये हो जाएगा A D upon D B और इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी? वन के बराबर। अभी मैंने बताया था ये दोनों आपस में बराबर हैं। तो चाहे आप ऊपर डी बी नोट कीजिए, कैंसिल हो जाएँगे और वन में कन्वर्ट होंगे। और अगर आप नीचे ए डी नोट करें, तब भी ये कैंसिल हो जाएँगे और वन में कन्वर्ट होंगे। तो इसकी वैल्यू क्या है? फिक्स्ड है, जब बिल्कुल बराबर वैल्यूज़ होती हैं। तो इसे हम इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट अज्यूम कर सकते हैं और देयरफॉर का साइन बना सकते हैं। इसी तरीके से हमें ई पॉइंट बताया गया है। ई किसका मिड पॉइंट है? ए सी का। तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं since E is the mid point of A C और अगर ये ए सी का मिड पॉइंट है तो ये इसे दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। मतलब ए ई सी के बराबर है। तो यहाँ पर हमें इसे नोट करना होगा A is equal to E C अब इसे भी हमें रेशियो में नोट करना होगा। तो इसका रेशियो क्या होगा? ए अपॉन ई सी और ये भी किसके बराबर हो जाएगा? वन के बराबर। कैसे होगा ये आपको पता है। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी? वन होगी, क्योंकि ये दो बिल्कुल बराबर पार्ट्स में डिवाइड हो गया है। तो यहाँ पर इक्वेशन नंबर सेकंड है ये, और देयरफॉर का साइन बनाएँगे। अब यहाँ पर हमारे पास दो इक्वेशंस हैं, इन दोनों को हमें कंपेयर करना होगा। अब इक्वेशन फ़र्स्ट और सेकंड से हमें क्या पता चल रहा है? वन मैच कर रहा है तो ये हट जाएगा। क्या बचेगा? A D upon D B is equal to A upon E C यहाँ पर हमें क्या प्रूव करना है? D E is parallel to B C और इसका रेशियो हमारे पास आ चुका है। तो अब हम कन्वर्स ऑफ़ बीपीटी से इसे प्रूव कर सकते हैं।
यहाँ पर हम सिंस का साइन बनाएँगे और देयरफॉर का साइन बनाकर नोट कर सकते हैं DE is parallel to BC और कंडीशन भी नोट कर सकते हैं बाय कन्वर्स ऑफ पीपीटी। यहाँ पर हमें यही प्रूव करना था और ये प्रूव हो गया। Next is question number 9। अब यहाँ पर क्या दिया गया है, ABCD is a trapezium in which AB is parallel to CD and its diagonals intersect each other at point O. Show that AO upon BO is equal to CO upon DO. Trapezium एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल है जिसमें दो साइड्स पैरेलल होती हैं और दो साइड पैरेलल नहीं होती हैं। ओके, लेट सपोज ये एक ट्रैपेजियम है जिसमें दो साइड्स बिल्कुल पैरेलल हैं, कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, और दो साइड ऐसी हैं जो आगे जाकर इंटरसेक्ट किसी एक पॉइंट पर करेंगी। ओके, और इस ट्रैपेजियम का नाम बताया गया है क्या है, ए बी सी डी। इसे क्लॉकवाइज या तो आपको नोट करना होगा या फिर एंटी क्लॉकवाइज। और यहाँ पर बताया गया है कि दो डायगोनल्स हैं जो कि एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं किस पॉइंट पर, ओ पॉइंट पर। कोई भी डायगोनल्स तभी इंटरसेक्ट करती हैं जब एक से ज्यादा होती हैं। तो यहाँ पर दो डायगोनल कौन-कौन सी हैं, डीबी और एसी, जो कि पॉइंट ओ पर इंटरसेक्ट कर रही हैं। तो यहाँ पर गिवन में आप क्या नोट करेंगे, जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में दी गई है। तो यहाँ पर हमें क्या पता है कि ए बी सी डी एक ट्रैपेजियम है जिसमें ए बी सी डी के पैरेलल हैं, तो यहाँ पर इसे हम नोट कर सकते हैं। और इसकी डायगोनल्स के अगर आप नाम लिख दो तो और भी अच्छा रहेगा, और नहीं समझ में आए तो ए बी सी डी से लेकर पॉइंट ओ तक सेम वैसे ही नोट कर दीजिए। ओके, और आप जिस तरीके से इसे डिस्क्राइब करेंगे उसी तरीके से आपको मार्क्स मिलेंगे। और यहाँ पर जो हमें प्रूव करना है वो तो क्लियरली लिखा हुआ है, तो उसे आपको वैसे ही नोट करना होगा। तो यहाँ पर जो हमें प्रूव करना है वो किस फॉर्म में है, रेशियो के फॉर्म में। तो यहाँ पर हमें क्या ढूंढना होगा, ट्रायंगल। तो यहाँ पर ट्रायंगल तो है लेकिन यहाँ पर कोई भी लाइन पैरेलल नहीं है किसी भी ट्रायंगल के अंदर। ओके, तो यहाँ पर हमें थोड़ा कंस्ट्रक्शन करना होगा। तो यहाँ पर अगर हम पॉइंट ओ से लेकर ई तक की एक लाइन ड्रॉ करें तब हमारे पास ई ओ एक लाइन आएगी जो कि ए सी डी ट्रायंगल में डी सी के पैरेलल है और डी ए बी ट्रायंगल में ए बी के पैरेलल है। तो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन में हम नोट कर सकते हैं through O, draw O E is parallel to A B in triangle D A B या डी बी ए, जिसे भी आप नोट करना चाहें। अल्फाबेट के ऑर्डर के अकॉर्डिंग अगर आप इसे नोट करें तो ज्यादा अच्छा है। And O E is parallel to C D in triangle A C D, या फिर आप इसे ए डी सी भी नोट कर सकते हैं।
अब यहाँ पर कंस्ट्रक्शन में हमारे पास क्या आया, O E is parallel to A B. तो सबसे पहले इसे नोट करते हैं सिंस के साइन के साथ। तो यहाँ पर हो जाएगा O E is parallel to A B और आप इसे कहीं पर भी कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। ओके, आपको प्रूफ क्या करना है उसे आपको माइंड में रखना होगा। तो यहाँ पर ओ ई ए बी के पैरेलल है, किस ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल डी ए बी। ये क्वेश्चन में हमें दिया नहीं गया, लेकिन हमने इसे क्या किया है, कंस्ट्रक्ट किया है, तो इसे हम साइड में नोट कर सकते हैं कंस्ट्रक्शन। यहाँ पर दो पैरेलल लाइंस हैं और एक ट्रायंगल है, तो यहाँ पर हम कौन सी थ्योरम अप्लाई करेंगे, बी पी टी। इसके अकॉर्डिंग इसके साइड्स का रेशियो क्या होगा, D E upon A E. Okay, और इसे आप ई ए भी नोट कर सकते हैं, किसी को भी आप पहले और बाद में नोट कर सकते हैं। ओके, इक्वल, और इसी तरीके से क्या है, D O upon B O. Okay, तो यहाँ पर हो जाएगा D O upon B O, क्योंकि क्वेश्चन में हमें यही प्रूव करना है। और अब हमें इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट अज्यूम करना होगा। और सेकंड कंडीशन हमारे पास क्या आई, O E is parallel to C D. यहाँ पर ओ ई और सी डी पैरेलल है, तो यहाँ पर किस ट्राइंगल की बात की जा रही है, ट्राइंगल ए डी सी भी आप इसे बोल सकते हैं और ट्राइंगल ए सी डी भी आप इसे बोल सकते हैं। अब यहाँ पर भी एक ट्राइंगल है और दो पैरेलल लाइंस हैं, तो इसे भी हमें रेशियो में नोट करना होगा बीपीटी के अकॉर्डिंग। इसका रेशियो क्या होगा, ए ई अपॉन डी ई, जो हमने यहाँ पर नोट किया था, तो ये हो जाएगा A E upon D E. Similarly यहाँ पर हो जाएगा ए ओ अपॉन सी ओ, यहाँ पर आ जाएगा equal A O upon C O. यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन में हमारे पास क्या है, डी ई अपॉन ए ई, तो इसे भी हमें इसी फॉर्म में नोट करना होगा। यहाँ पर ए ई ऊपर है और डी ई नीचे है, तो इसका रेसिप्रोकल हमें नोट करना होगा। इट्स इम्प्लाइज का साइन बनाएंगे, ये हो जाएगा D E upon A E is equal to, और ये भी पलट जाएगा, ये हो जाएगा सी ओ अपॉन ए ओ। ओके, अब हम इसे इक्वेशन नंबर सेकंड अज्यूम कर सकते हैं। अब क्योंकि इन दोनों इक्वेशन में एग्जैक्ट सेम वैल्यू है एक, तो ये कैंसिल हो जाएगी, तो इन दोनों इक्वेशन को अब हम कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर डी ई अपॉन ए ई से D E upon A E cancel हो जाएगा, क्या बचेगा, D O upon B O equal C O upon A O. किसी को भी आप पहले और बाद में नोट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें क्या प्रूव करना है, A O upon B O is equal to C O upon D O.
यहाँ पर D O L H S में न्यूमरेटर में है और A O R H S में डिनोमिनेटर में है। तो यहाँ पर अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें ए ओ को डी ओ की प्लेस में और डी ओ को ए ओ की प्लेस में नोट करें तो ये प्रूफ हो जाएगा। तो इसे हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करके पहले सही करना होगा। ये हो जाएगा A O upon B O is equal to C O upon D O. यही हमें प्रूव करना था, ये प्रूव हो चुका है। तो यहाँ पर देयरफॉर का साइन बनाकर हम नोट कर सकते हैं, hence proved. Next is question number 10 and final question of this exercise. The diagonals of a quadrilateral ABCD intersect each other at point O such that AO upon BO is equal to CO upon DO. Show that ABCD is a trapezium. अभी हमने जिस क्वेश्चन को प्रूव किया उसका जस्ट ऑपोजिट है ये। तो यहाँ पर भी हमें एक ट्रैपेजियम सबसे पहले ड्रॉ करना होगा, क्योंकि हमें यहाँ पर शो करना है कि जो कुछ भी आएगा वो एक ट्रैपेजियम होगा। तो यहाँ पर जो क्वाड्रिलेटरल हम ड्रॉ करेंगे वो किसके फॉर्म में होगा, ट्रैपेजियम के फॉर्म में। तो यहाँ पर एक फिगर है जो कि एक क्वाड्रिलेटरल है, इसका नाम बताया गया है ए बी सी डी। तो यहाँ पर इसे नोट कर देते हैं। इसमें भी डायगोनल्स हैं जो पॉइंट ओ पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है। क्वेश्चन में जब क्लियरली बताया गया हो कि हमें क्या प्रूव करना है तो गिवन में आप वही नोट करना जो प्रूव करने से पहले दिया गया है। ओके, बस उसे और थोड़ा अच्छे से मॉडिफाइड करके आप लिख सकते हैं। किसी भी क्वाड्रिलेटरल को हम तभी ट्रैपेजियम प्रूव कर सकते हैं जब उसमें दो साइड्स पैरेलल हो। तो लेट सपोज यहाँ पर ए बी और सी डी ये दोनों पैरेलल हैं। इसे आप डी सी नोट कीजिए या सी डी, एक ही बात है। और इस फिगर में यही पैरेलल हो सकती हैं और कुछ पैरेलल नहीं हो सकता। और यहाँ पर हमें रेशियो बताया गया है तो हमें क्या अप्लाई करना होगा, बीपीटी। तो उसके लिए हमें कंस्ट्रक्शन करना होगा। तो यहाँ पर भी सेम वही कंस्ट्रक्शन करेंगे। कंस्ट्रक्शन में हमें क्या नोट करना है, थ्रू ओ, ओ से लेकर हमने ई तक एक लाइन ड्रॉ की जो कि ए बी के पैरेलल है, और यहाँ पर एक ट्रायंगल भी बन रहा है। ट्रायंगल का नाम क्या हो जाएगा, डी ए बी। ओके, अब यहाँ पर आप ये नहीं नोट कर सकते O E is parallel to C D, ये तो हमें प्रूव करना है, क्योंकि इसके पहले वाले क्वेश्चन में हमें बताया गया था कि ए बी सी डी के पैरेलल है, मतलब ये ट्रैपेजियम है, ये हमें बताया गया था, और हमें इसे रेशियो में कन्वर्ट करना था। अब यहाँ पर हमें रेशियो बताया गया है और इसे हमें पैरेलल प्रूव करना है, जिससे ये पता चलेगा कि ये कौन सा फिगर है, ट्रैपेजियम। ओके, सबसे पहले क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया गया है, A O upon B O is equal to C O upon D O. इसे हमें इक्वेशन नंबर फर्स्ट अज्यूम करना होगा। ये कंडीशन हमारे आगे काम आएगी, लेकिन अभी इससे ये प्रूव नहीं हो सकता कि ए बी सी डी के पैरेलल है। तो यहाँ पर हमने कंस्ट्रक्शन जो किया है इसको नोट करना होगा। ये हो जाएगा since O E is parallel to A B, और यहाँ पर ये किस ट्राइंगल में है? इन ट्राइंगल डी ए बी और ये है क्या? ये कंस्ट्रक्शन है। ये क्वेश्चन में दिया नहीं गया, ये हमने अपनी तरफ से ड्रॉ किया है। अब यहाँ पर एक ट्राइंगल है और पैरेलल लाइंस हैं, तो इसे हमें बीपीटी के अकॉर्डिंग सॉल्व करना होगा। अब इसका रेशियो क्या होगा? डीई अपॉन एई। तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं DE upon AE is equal to DO upon BO. तो यहाँ पर हो जाएगा डीओ अपॉन बीओ। अब यहाँ पर हमारे पास क्या आया? डीओ अपॉन बीओ, और यहाँ पर क्या है? एओ अपॉन बीओ। तो यहाँ पर अगर हम डीओ और एओ को क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करें तो यहाँ पर हमारे पास डीओ अपॉन बीओ आ जाएगा और ये हो जाएगा सीओ अपॉन एओ। तो यहाँ पर इसे हम सिंस का साइन बनाकर नोट कर सकते हैं क्योंकि यह हमें दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर डीई अपॉन एई किसके बराबर है? डीओ अपॉन बीओ के, और डीओ अपॉन बीओ किसके बराबर है? सीओ अपॉन एओ के, जिसे हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करके पता किया। तो जब ये इसके बराबर है तो ये फिर सीओ अपॉन एओ के भी बराबर होगा, क्योंकि ये सब आपस में बराबर हैं। तो यहाँ पर हम क्या नोट कर सकते हैं? Therefore DE upon AE is equal to CO upon AO. I hope आपको समझ में आ रहा होगा, जब ये एग्जैक्ट सेम होते हैं तो कैंसिल हो जाते हैं, तभी जाकर हमारे पास इक्वल वाली वैल्यूज आती हैं। तो बस उसी तरीके से हमने इसे नोट कर दिया। अब यहाँ पर हमारे पास आया डी अपॉन ए ई, तो ये देखो ये डी ई है और ये ए ई है, और यहाँ पर क्या आया? सी ओ अपॉन ए ओ, तो यहाँ पर ये सी ओ है और ये ए ओ है। तो यहाँ पर हमारे पास एक ट्रायंगल बन रहा है जिस ट्रायंगल का नाम है ए सी डी। अगर हम इसे इसके करेक्ट रेशियो में नोट करें तब यहाँ पर ओ ई किसके पैरेलल हो जाएगा? सी डी के पैरेलल। ओके, इसके लिए हमें इसका रेसिप्रोकल नोट करना होगा, तो इसे पलट देंगे, ये हो जाएगा A upon D E is equal to, ये भी पलट जाएगा, ये हो जाएगा ए ओ अपॉन सी ओ। अब यहाँ पर हमारे पास क्या आया? ए ई अपॉन डी ई, तो ये है ए ई और ये है डी ई, और यहाँ पर क्या है? ए ओ अपॉन सी ओ, तो ये है ए ओ और ये है सी ओ, जो कि अपने करेक्ट रेशियो में आ चुका है। तो यहाँ पर कौन से ट्रायंगल की बात हो रही है? ट्रायंगल ए सी डी या ए डी सी भी आप इसे नोट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कन्वर्स ऑफ बीपीटी का यूज करेंगे और इसे पैरेलल प्रूव करेंगे। सबसे पहले हमें क्या पता चला कि ओ ई ए बी के पैरेलल है, जो कि हमने कंस्ट्रक्ट किया था। फिर इसके बाद हमें पता चला कि ओ ई सी डी के भी पैरेलल है, जिसे हमने प्रूव किया। अब क्योंकि ओ ई ए बी के भी पैरेलल है और सी डी के भी पैरेलल है, तो इससे क्या पता चल रहा है कि ये सब आपस में पैरेलल हैं, क्योंकि यहाँ पर यही तीन लाइन है जो कि साथ में आगे बढ़ रही है।
अगर ये तीनों पैरेलल हैं तो तब यहाँ पर ए बी भी सी डी के पैरेलल होगी। तो यहाँ पर हमें बस इसे ही नोट करना है और ये प्रूफ हो जाएगा। अब यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं since O E is parallel to A B, और ये क्या है, कंस्ट्रक्शन, जिसे हमने सबसे पहले नोट किया था। फिर इसके बाद हमारे पास क्या आया, O E is parallel to C D, जो कि कन्वर्स ऑफ बी पी टी से आया। अब यहाँ पर ओ ई कॉमन है तो इसका मतलब ए बी सी डी भी आपस में पैरेलल है। ओके, क्योंकि ओ ई सी डी के भी पैरेलल है, ओ ई ए बी के भी पैरेलल है, तो सब आपस में क्या है, पैरेलल। और यहाँ ओ ई ओ ई मैच कर रहा है तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, पैरेलल। तो यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं therefore A B is parallel to C D. और इससे क्या पता चल रहा है कि ए बी सी डी एक ट्रैपेजियम है। तो यहाँ पर हम स्टेटमेंट नोट कर सकते हैं therefore A B C D is a trapezium, hence proved. तो हमारी एक्सरसाइज यहाँ से कंप्लीट होती है। अगर आपको इसमें कहीं पर कोई भी डाउट है तो वीडियो को रिवाइंड करके देखिए और प्रैक्टिस कीजिए। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतने अच्छे से आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। इसके अलावा भी आपका कोई डाउट या क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। That's all in this video. We will meet in our next video very soon. Till then stay happy, stay tuned, stay connected, take care, bye bye.